ये खबर आपको ज़रूर जाननी चाहिए। ये खबर इसलिए क्योंकि अगर आप बिहार जाने के इच्छुक हैं, वो भी तब जब छठ महापर्व आ रहा है, तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि Vande Bharat train की सौगात आपको मिलने जा रही है। जी हाँ, दिल्ली से पटना के लिए अगर आप यात्रा करना चाह रहे हैं और अभी तक आपको टिकट नहीं मिल पाया, या बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके पास कंफर्म टिकट नहीं है, फ्लाइट का किराया आसमान छू रहा है, तो ऐसी परिस्थितियों में आप घर इस महापर्व में शामिल होने के लिए कैसे पहुंचेंगे, तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब Vande Bharat train जो है वो दिल्ली से पटना आपको लेकर जाएगी और आप अपने घर, अपने परिवार के बीच छठ का महापर्व दीपावली मना पाएंगे। बताते चलें कि railway ने पहली बार पटना से दिल्ली के बीच स्पेशल ट्रेन चलाने का ये ऐलान जो है वो शेड्यूल जारी कर दिया है और टिकट का प्रयास कर रहे यात्रियों को एक बड़ी राहत देने की कोशिश की गई है। ट्रेन लगभग साढ़े ग्यारह घंटे में दिल्ली से पटना तक का सफ़र तय करेगा और दिल्ली से पटना तक का सफ़र यात्रियों को हालांकि बैठकर पूरा करना होगा। आपको पता होगा कि Vande Bharat train जो है वो सीटेड चेयर ट्रेन है और यानी कि आप इसमें आ, लेट कर तो यात्रा नहीं कर सकते, लेकिन आप अपने गंतव्य बड़े आराम से वातानुकूलित बोगियों में बैठकर आ, बड़ी सुविधा के साथ तय कर सकते हैं और इसीलिए Vande Bharat train की सौगात जो है आपको मिलने जा रही है छठ महापर्व के दौरान। ये माना जा रहा है कि स्पेशल ट्रेन के रूप में चलने वाली ट्रेन स्लीपर वंदे भारत नहीं होगी, यानी कि आप उसमें सोकर या लेट कर अपनी यात्रा पूरी नहीं कर पाएंगे, आपको बैठकर अपनी ये यात्रा पूरी करनी होगी। स्लीपर वंदे भारत अभी ट्रायल के फेज़ में है, ये अभी आ, ट्रायल के फेज़ में चल रहा है, यानी कि इसकी सुविधा आपको अभी नहीं मिलने वाली है। आने वाले वक्त में आप ज़रूर इंतज़ार कीजिए कि संभवतः ये सेवा आपको ज़रूर मिल जाएगी। और संभावना ये भी जाहिर की जा रही है कि ट्रायल पूरा होने के बाद ट्रेन को स्पेशल वंदे भारत की जगह रेगुलर कर दिया जाएगा, यानी कि आप इसका इस्तेमाल, इसका उपयोग जो है, इसका फ़ायदा जो है हमेशा उठा पाएंगे। रेल मंडल के अंतर्गत आरा और बक्सर जंक्शन रुकते हुए दिल्ली patna Vande Bharat express train को ट्रायल के रूप में स्पेशल ट्रेन चलाने का पत्र railway मंत्रालय ने जारी कर दिया है। ट्रेन तीस अक्टूबर तक एक, तीन, छह नवंबर को दिल्ली से तथा इकतीस से इकतीस अक्टूबर के बाद दो, चार और फिर सात को पटना से दिल्ली के लिए खुलेगी। बीच में ये आरा, बक्सर, डी डी यू, प्रयागराज और कानपुर में ट्रेन का ठहराव आपको देखने को मिलेगा। ग्यारह घंटे पैंतीस मिनट में ये अपनी पूरी दूरी को तय करने वाली है, यानी कि आपकी जो ये यात्रा होगी तकरीबन साढ़े ग्यारह घंटे की यात्रा होगी जब आप दिल्ली से पटना या फिर पटना से दिल्ली पहुंच पाएंगे इस ट्रेन के जरिए। नई दिल्ली से सुबह तकरीबन वक्त क्या होगा आपको बता दें, जब ये ट्रेन खुलेगी तो सुबह के आठ बजकर पच्चीस मिनट पर ये ट्रेन जो है वो खुलने वाली है और ये मानकर चला जा रहा है कि आप अब आपको ये परेशानी तो कम से कम नहीं उठानी पड़ेगी। कानपुर, प्रयागराज, डीडीयू और बक्सर रुकते हुए आरा जंक्शन पर शाम के सात बजकर दस मिनट पर ये ट्रेन पहुंचेगी और शाम आठ बजे पटना में अपना सफ़र पूरा कर लेगी, यानी आप अपने गंतव्य पहुंच जाएंगे। पटना में सुबह, अगर पटना से आप दिल्ली के लिए यात्रा कर रहे हैं तो पटना में ये सुबह सात बजकर तीस मिनट पर खुलेगी। आरा जो जंक्शन है वहाँ पर आठ बजकर सात मिनट के आसपास ये पहुंचेगी और दिल्ली शाम में सात बजे ये आपको पहुंचा देगी। दीपावली और छठ में आरा सहित बिहार आने वालों के लिए railway की तरफ से कई स्पेशल ट्रेनें पहले से भी शेड्यूल की गई हैं जो आपको सुविधा देती हुई नजर आएंगी। लेकिन ये Vande Bharat train की जो सौगात है वो आपकी यात्रा को और सुगम बना देगी और ज़्यादा बेहतर तरीके से सुविधा आपको मिलने वाली है। दीपावली और छठ के दौरान ट्रेनों की मारामारी, उसमें सीट का न मिलना लोगों के लिए सबसे बड़ी चुनौती होती है और वैसी परिस्थिति में railway ने आपकी यात्रा को सुखमय बनाने के लिए ये कदम उठाया है। दिवाली और छठ के दौरान ट्रेनों में भारी भीड़, उसके बाद टिकट का ना मिलना, अलग अलग तरीकों से और रूट से दो सौ तिरासी फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों के चलने के बावजूद यात्रियों का जो बोझ है वो railway के ऊपर भी है। फ्लाइट्स के किराए चूँकि आसमान छू रहे हैं तो सभी के लिए इसे उपयोग में लाया जा पाना या फिर इसका इस्तेमाल किया जा पाना इतना आसान नहीं होगा। इसीलिए अब railway की तरफ से Vande Bharat train की बात कही जा रही है। railway मंत्रालय ने आरा सहित अगर बिहार आने जाने वाले वालों को राहत देने का फैसला लिया है स्पेशल Vande Bharat train के जरिए। अब सवाल ये कि आखिर किराया आपको कितना देना होगा Vande Bharat train के लिए अगर आप यात्रा करना चाहते हैं इस ट्रेन से, तो इसका जवाब भी जान लीजिए। तो वंदे भारत में दिल्ली से पटना तक का सफ़र भले बैठ कर तय करना होगा, लेकिन किराया जो है वो तेजस एक्सप्रेस में थर्ड ए सी में जब आप सोकर सफ़र करते हैं तो उतना ही आपको चुकाना होगा। वंदे भारत स्पेशल ट्रेन में ए सी चेयर कार कोच का किराया जो है वो तकरीबन दो हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये, यानी कि तकरीबन ढाई हज़ार के आसपास आपको ये किराया चुकाना होगा। वहीं ए सी एग्जीक्यूटिव क्लास में अगर आप सफ़र करते हैं, उसका आप टिकट लेते हैं तो आपको हर टिकट तकरीबन साढ़े चार हज़ार से भी ज़्यादा देनी होगी, चार हज़ार छः सौ पचपन रुपये किराया होगा। चा लेकिन इसके साथ सुविधा आपको क्या मिलेगी अगर आप ट्रेन से यात्रा कर रहे हैं तो चाय, नाश्ता, खाना सब कुछ इसमें इंक्लूड होगा, शामिल होगा। यानी कि आप बस अपना सूटकेस उठाइए, अपने घर के लिए निकल जाइए, अपने गंतव्य तक पहुंचिए, छठ महापर्व में शामिल होइए, घर परिवार के साथ खुशियां मनाइए। तेजस में पटना से दिल्ली के सफ़र में थर्ड ए सी के बर्थ के लिए जो टिकट लगती है वो टिकट का किराया भी तकरीबन ढाई हज़ार से ज़्यादा का रहने वाला है। लेकिन इसके बावजूद जो लोग घर जाना चाहते हैं उनके लिए तो ये राहत की खबर है और आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी। इस खबर पर आपकी क्या है राय बताइएगा ज़रूर। मैं आपके होस्ट और दोस्त विभा।